कि आई ये आप जिराइस्पी साफ ये बताइए कि एक जो बात कि आई है रिकॉर्ट पर तो ये सम्मन या वारंट सर्फ करने के करम में जो भी घटना घटी शुबह में आज तो आपके फुलिस आफिसर ने उस समय क्यों नहीं फियर लाज किया सुझार में जब घटना होई सब्सक्राइब तो तो अपर जाटना लगड़ी ये देखकर आई है क्या मामदा है इसलिए Work में डेले हुआ है तो झाले पूलिस फॉल्स को जमा किया रात में गुषने की तियारी करेक ? में दावा बोला उसने इतने पुलिस ओफिसर्स के साथ घर के अंदर गुशने की जहां मैं रह रही हैं बच्चे रह रहे हैं वह आपके दहसत फैलाने के लिए हैं नौट अन्सर गॉंट नजगेशने लिया कि एक सो साथ का प्रोसीडिंग किस तरह से सुरू करवाया गया सब्सक्राइब तो आपके पुलिस फोर्स को एक बजे रात में गाउं में मुल्टिपुल हाउसिज में इंटर करने की क्या जुवत थी ऐसी कौन से कौन से टेररिस्ट थे वहां कौन से ऐसे गुनागार थे जिनके लिए रात को आपको घेरने की जुरुवत थी कोई है एक्स्प्लानिशन इसका तो बहुत होते हैं आपके पास इसपी साब इस तो बहुत होते हैं जैसल को शीरियस ऑफिंस के फायर होते हैं यह सब आफिंस क्या थे कुछ नहीं थे आपके ओपी में देखी लिया आपने की संबन भी नहीं प्रोपर सर्विस हुआ कोई रिकॉर्ड नहीं है एलिकेसंस है कि साहब पुलिस वाले उसी संबन के आधार प किया और विरोध किया तो उसके ऊपर यह कारवाई हुई रात में आधी रात को उसके आप लोग घर में कि आपको क्या लगता है आप तो बड़े ओधे पर हैं क्या इस तरह की घटना में रात को एक बज़े पुलिस को घर में घुशने की जिरुवत हो नीची है इसे चुन अब एक्स्क्लें किया कि जो पैरा मिलिटरी बीस थी सर वह एलक्षन पर पस्य दी गई थी वहां पर तो उसको इंपुट मिला की जो कांड मी अक्यूज्ट है वह घर पे हो सकते हैं उसमें सा रेट किया था फिर हम इंटिमेट कि थीख है मान तुलिया कि घर में हो सकते हैं हमारा कांड कोन सा इसके लिए रात को एक बज़े आपको फूसने के जरूवत थे रेसिडिंशेल हाउस में कोई ऐसा कांड होता कोई ऐसी बात होती कि जिसके लिए बिल्कुल डैब करना है को कि कि किसी के घर से लापको कोई आर्म मिला न कोई एक ठो जिंदा कार्तूस मिला तो आपका इंपुट क्या था नहीं था रात को एक बजे रात में कौन सी यसी घटना थी जिसके लिए आप गुश गए ये भी आपका नहीं है के इसके हाँ कोई आपको ऐसा इंपुट था कि साब काफी हत्यार का जखीरा वहां रखा गाउं में इतने लोगों के घर में इसके लिए रेट करने गए थे आप और कोई कांड तो ऐसी थी नहीं इस तरह का तो रोज आप लोग देखते हैं गाउं में छोटी-छोटी सी बातें होती रहती हैं कि यह तो बहुत छोटी सी बात मेरे ख्याल से थी अगर आप रूलर क आपको गाउं की समाज के हालत पता होनी चाहिए सरी माई हमबल परस्पेक्टिव यह चोटी बात नहीं थी सर एक डूटी के साथ गाउं में बत्तेमीजी की गई जब थाने पड़ा कर से चो को नेरेट किया उसके सून आफटर सब मेरे पास वीडियो भी है सर अगर प्ले क करने के लिए परमिसन देंगे भी करना बिल्कूल करें अदो उसके बाद मे शर क्रें tamा पे निवहां पे वोपी पी लोग आ क्या है वो है आपने देखी लिया किस तरह से SDM साहब ने संवन और वारंट कर दिया चुकि समय कम था इसलिए कानून की कोई बाती नहीं हुई तो अगर गाउं वालों नी यह आक्रोष किया और उसमें विरोध हुआ तो आपको एक preliminary inquiry भी तो करनी चाहिए थी उसमें गाउं के दस लोगों को समाज में जो आपकी civil society है वो किसी इसके लिए है आप दुर्गा पुजा में मिटिंग करते हैं सांती सद्वाव बनाए रखने के लिए आप क्या गाउं में मिटिंग नहीं कर सकते हैं कि दस लोग को ले करके आप गाउं में बैठ करके चीजों कर नहीं सुल जा सकते हैं आप किस तरह के ऑफिसर हैं आपने पुलिस फोर्स वेजा ठीक है दीन बर सांत रो रात को एक बज़े घुशना है घर में यह कंड़क्ट हो सकता है क्या बनाफाइट ठीक है उसको एरेस कर लेते साम को एरेस्ट कर लेते नेक्स्टे फिर उसको एरेस्ट कर लेते लेकिन रात को एक बज़े इतने घड़ों में वह भी छट का समय था मैं लाएं छट पर्व कर रही थी तो इतना गयर जिम्मेदाराना तरीके से आप घर में क्यों हुशे रात को डेर वज़े एड्मिटेट पॉजिशन है कि आप रात को डेर वज़े घुशे है कि आप जस्टिफाई कर सकते हैं अपने इस कंड़क्ट को माल लिया पुलिस के उपर आक्रोस था लोगों का नोक आक्रोस हो सकता है गलत भी हो सकता है लेकिन को ऐसी घटना नहीं है कि अगर आक्रोस हुआ तो उसको सुल्जायर नहीं जा सकता है कि दे और हुआ रनॉट टेररिस्ट कि किसी का कोई क्रिम रिकॉर्ड नहीं के पास जário का है समय नहीं जातें अगर एक करिमिनल एंटीसिटेंट आपके पास कोई वारंट था उसका निवारंट ने है सर तब फिर आप क्या करते हैं थाने पर जो एक पर उसमें वेक वही एक का हमने देखा है एक का किसी का वह चोड़ी वाला केस है दूसरे पुलिस टेशन का बरौनी का है तो आप तो का पुलिस ऑफिसर आता आपके यहां उस्थाना में वहां से आप डेप्यूट करते किसी को उसके एरेस्ट की करवाई कर सकते थे लेकिन आप कर रहें कि उसका भी कोई वारेंट आप एरेस्ट नहीं था सब्सक्राइब की जो एस्पेक्ट सामने आया है उस समय तक यह नहीं नहीं थे सामने में सब्सक्राइब क्यों नहीं थे उस समय तक आपके सामने आप और सभी दोनों पर जिम्मवारी थी न कानून को समझने की अगर इनों नहीं पढ़ा और गलत कारवाई की तो यह आसपेक्ट क्यों नहीं समझ में आया तब तक लोगों को क्यों इसके लिए हाई को आना पड़ा लोगों को और यह जो समय हम लोग लगा रहे हैं इसमें कि यह सेक्शन पढ़वा रहे हैं आपके सब्सक्राइब किया ने अभी इसके पहले नहीं पढ़ा था कभी तो क्या अनफॉर्चुनेट चीज है कि जिस आफिसर को 107 प्रॉसेडिंग इनिस्टेट करना है उसने कभी 107 पढ़ा ही नहीं है क्या खानून का राज है अधिसर कानून तो छोड़ दिजिए कि ही इन कैपिसिटेटेट टूरिमेन अप स्टियम अप दीव डिस्टेक्ट और दीप्लेस सब्डिविजन कि जो व्यत्ति कहें कि हमने पढ़ाई नहीं है आस तक प्रॉविजन को कि उसको क्या अधिकार है उस पत्पर रहने का और आप कहते हैं कि आपके ख्याल से बहुत बड़ी चीज थी अब कर आपका एफ यार सामने है कि आपके फायर में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि कोई भी ग्रामीन वहां कोई हथियार के साथ था लाठी के साथ है सुन लिजिए जरा सब कुछ नहीं कहता है कि कि इसी ने एक लाठी भी चलाया आपके पुलिस ऑफिसर के ऊपर सब्सक्राइब कर वीडियो देख लिए जाएगा मेरे पास पैंड्राइब हम देख लेते हैं देख लेते हैं और फायर तो सामने है ना फायर जरा निकालिये ना लेट इस टॉक टूप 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 26 पढ़िये पढ़िये इपकुमार पढ़िये आप महासा निवेदन पूरवक कहना है कि मैं साहे कवर निरचक प्रमोद विहारी सिंग वर्तवान में समयगर ओपी में पदस्थापी थूँच आज दिनांक 28-10-22 को समय करीब 8-15 बजे महाल चौकीदार 12-7 रामबालत पासवान यम जीला बलके सिपाही 3-6-0-7 मितलेश कुमार शिपाही 4-1-7-8 अर्षद ऐयू बंसारी के साथ विहार विधान सभा उप्चनाव 2022 के अंतरगत धारा 107 दंड सेंजिता का मंडल पदादिकारी बाल के नियाले से निर्गत गिरफतारी वारंट के अभियुक छोटु कुमार उम्रे 40 वर्ष पिता सुरेंद्र सिंग सामयागण ठाना गोशवरी सामयागण फोकी जिला पट्णा के घर गये थे वहाँ उपस्थित अस्थानिय ग्रामीन, दिपक सिंग, उम्र पैतालीश वर्ष, संतोष सिंग, उम्र चालीश वर्ष, दोनो पिता रांप्रवेश सिंग, हर्ष कुमार सिंग, सूरा सिंग, उम्र चालीश वर्ष, दोनो पिता मोती सिंग, छोटु कुमार, उम्र चालीश व दोनों पिता रामप्रवेश सिंग जान मारनी के नियत से मेरा गला दबाने लगा जिससे कुछ देर के लिए मेरा सांस रुख गया तब साथ के बल के स्वयोग से मुझे बचाया गया तो हम लोग अपना जान बचाकर वापस ओपी आए तो उस सभी लोग एवं उनके प्रश कुमार उसिशु सिंग सवी साक्टीनान सामयागर सुनु सिंग किता स्वर्जिय साचो सिंग सचिनान सिंग साकिन सिर्शी अवित थाना घोश्वरी सामयागर ओपी जिला पटना एवं अस्थानिये एक ही जाती के 30 35 अग्यात पासा है आपके इन्फर्मेंट का अग लोगों को पकड़ने का प्रयास किया लेकिन बलकल कम रहने के कारण उप सभी व्यक्ति धंकी देते हुए भाग घंकी देते हुए भाग इनको ओपी में लगे सीसीटी फुटे के फुटेज मस्थानिये लोग हम चौकिदार के माध्यम से पाचान किया गया तो इसका मतलब अब यह हो गया आपकी एफाई यार से ही कि पुलिस स्टेशन में कोई घटना नहीं घटी पिर से पढ़ लिए हम लोगों को पीछा करते भी ओपी आए और गाली गलोज एवां रंगदारी करते भी अभादर बेवहार किये अभादर बेवहार किये कोई वहां पर कोई लाठी चलाने की बाद वो तो इन्वेस्टिकेशन में आएगा नहीं प्राइम आफिसाई एफ अभादर बेवार अभादर तो में ऐसा भासा है कि जो कहीं भी कुछ थोड़ा बोल दिया तो कशकते हैं कि साथ बड़ा अभादर तरीके से बोल रहा है तो गाओं में अगर घृचि आप बहुत सी असे बाते हो सकती हैं जो आपको अभादर लगे लेकिन वहां पर कोई भ नहीं हो रहे ही कि कोई ब्यक्ति लाठी के साथ लेस थे कोई रुख जाए जरसा सुन लीजे पहले अफाइयार के सामने वो बात में बात यह जो चीज है अफायर में क्या कर रहे हैं किसी के हाथ में न कोई लाठी है न कोई हत्यार है न कोई लाठी चला रहा है ठीक है यह कहते हैं कि भाग गयों लोग तो आपका कम बल रहने के कारण भी आप पकड नहीं सके लेकिन फिर भी वो लोग भाग गया वास ठीक है और इसकी भासा जरद दिखा है आपने इस्थानिये एक ही जाती किया जो हुआ थी यह लिखने की यह जो यह मिस्टेक है सर्थ मिस्टेक नहीं है एक लिखना चाहिए मिस्टेक नहीं है यह दाट शोज दी बेंड आप माइंड आप दी परसंट वी इस राइटिंग दिया फियर आप शोज दी बेंड आप मैंड उसका दिमागी हालात क्या था और किन हालात में वो यह फियर लॉज कर रहा था अब जरा सा मुझे यह बताईए कि आठ पंदर क इसके रिस्पेक्ट में कॉल आया था सब्सक्राइब कोई रिकॉर्डिंग नहीं है नहीं सब्सक्राइब कोई मेल नहीं है तो अब आप यह बताईए सब्सक्राइब कि जब इतनी बड़ी घटना आप इसको मान रहे हैं जिसके लिए रात को एक बज़े घर में घुसना हो किसी के तो क्या पुलिस फोर्स बेजने के पहले आपको इस राइटिंग में कुछ पोईशन भी नहीं मांगेंगे क्या है क्या हुआ हुआ नहीं नहीं को पर सुपा था दो अवहां पर यहां पर हुआ और वहां पर कई और यहिंव छूटेज घर में पartex 5 मोट ज़े इसमैं करोने directed क्या अगर उन्होंने नहीं लिखा है कि थाने पर अटेक हुआ तो आप जबर्दस्ती बना देंगे क्या कि थाने पर अटेक हुआ यह लिख रहे हैं खुद ही लिख रहे हैं हम लोगों को पिछा करते हुए उपी पर आये और गाली गलोज रंगदाली करते हुआ अभदर बेवार किये अटेक का मतलब क्या होता है यह गटना जो है एक ट्रांजेक्शन में कर रहे हैं कि ऐसा ऐसा गटना हुआ गाउ में और लोग पिछे से आये और इसे हमारे साथ गाली कलोज किये और फिर वह लोग भाग भी गए तो इसकी सत्यता तो जांच होगी बाद में लेकिन अटायक हुआ थाना पर यह कैसे अब एटायक कैसे होता है क्यों आप रिट करने लगते हैं जो चीज वर्ट नहीं है और दूसर भाई जो हांति दा गयत करूं कर बेंद ब्रेंस सब्सक्राइब करणा नहीं हैाँ कैसे है आध भी आपके काउंटर एफेडविट में कहीं कुछ नहीं ऐसा है मिस्टर दिपक कुमार नहीं हम लोग तो सिधे हम लोग क्या दिया है कि आप इसको पूछे तो ठीक है मेरिट पर जो इंस्ट्रक्शन है हम इनको यह पूछ रहें कि इस तरह का पूलिस न क्यों किया अगर माली ठीक है आप कहते हैं कि बड़ी गटना नहीं थी यह लोग गये थे तो आपकी जिम्मवारी थी कि नहीं वहां आप सिविल सोसाइटी के साथ बैट करके इसको आप नि नहीं है मैं किसी को नहीं जानता हूं नहीं जानना चाहता हूं कौन किसके पति है नहीं इसमें यह वहां की सिच्वेशन जो साब ने बताई थी कि गवाँ में काफी टेंशन है और ठाने पर इस तरह से उन्होंने गुनूंदी आ था सर। फिट एफ यह दर्ज को कि अगर ऐसा रिपोर्ट था आपको तो आप वहाँ डिप्यूट करते हैं एक सिविल सुसाइटी की मिटिंग करते हैं आपने इतना मतलब योर एक्षन इस नोट अल कॉमेंसरेट तो वट्वर्ड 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 रिकॉर्ड बाई यह इस डिम साहब ने गलत ओर्डर किया एक गलत स्रोथी पैदा हुआ और वहां से लेकर के आपने उसको इतनी वरी घटना में पढ़नती देदी इसकी जिए खुल देटा है इसको पाम नहींड वेट एक्षिव नौन प्रिष्टा अंपर ज मुट पाड़्ड वायप वाय्टक्टी वायरे प्डीन वेटीश प्रच्ट्टी वाइचियों प्रच्टीटम रूक बालाव रिकॉर्ड प्रडित्पेति उस्त्टेड है उस्त्ट आपने क्या किया है यह दिख रहा है मुझे आपने जो भी किया है वो दिख रहा है कि आपने SDM ने कानून को अलग रख कर गे समन इन वारंट कर दिया प्रोसेडिंग इनिसिएट कर दिया आपके पुलिस ओफिसर ने जाती के नाम पर जो है फायर कर दिया लिख करके और आपने उसे पुलिस मुहिया कराया रात को एक बज़े घर में घुश करके लोगों को कि एरेस्ट करने के लिए लोकली वहीं इस्टेशन थे सर मैंने कहीं से नहीं भेजा था सर्व एसे चोने पिना आप से परमिशन के पुलाया था रेट के बाद में इंटिमेट किया हम ने कहा था इस फायर करी एक रेट के बाद इंटिमेट के आपको उसके पहले सर यह रिसका मतलब करने है कि पहले आप से आप से कोई बात नहीं हुए दिन की बात हैं कि सामने बताया कि हाँ गटना सही है तो हमने यही कहा कि ठीक है फायर दर्ज किटाई जो फॉर्द नेसेसरी एक्षान है इसमें किया जाएगा यह बात कोई थी हमने सब पार्टिकुरलर्ली बीए सब को बुलाना या लाइन से फोर्स देना या इतने बजी जाकर रेट करो जैसा सर्व को कह रहे हैं सर्व का मतलब है कि रेट की कारवाई की परमिशन आप से नहीं ली गई थी हमसे पूच के रेट करना है वही तो हम कर रहे हैं आप से पारवार तो आपके शेचों ने खुद ही डिसाइड कर लिया कि हमको रात को रेट करना है दिन में सब्सक्राइब यह है कि जब यह घटना जब फाइयार दर्ज होई थी तो हमने कहा था कि ठीक है जो भी इसमें फर्दर नेसेसरी एक सने इसम वाल टाइप की एडिया में हम रहा था फोर्स की ज़रुदत पड़ेगी तो लोकल सभी हमसे आप कह दीजिएगा लाइन से भिजवाना होगा तो भिजवाएंगे नहीं तो नियर भाइब यह से उनसे भी आप बात कर सकते हैं इस तरह से बात हुए तो फिर बात वहीं अट ऍरगर में दो रेट किया गया राथ कुम मिदनाइट रख विदाओ टिकिंद पर्मिशन पर्मिशन प्रुलरी मिधा रध कर दिकिसरे सिजान गाडिली इस ता रहा ज्यान बुलिए था चुन कर दो जा बूले ड़का विज्वा है अट इस तर्में पंड़व प्रमिशन थ आपका स्टेटमें में रिकॉर्ट करूंगा आपका स्टेटमें में रिकॉर्ट करूंगा स्टेटमें में में रिकॉर्ट करूंगा है पिर टो हुट खो लिक यह तब तक खिर खो डा किसरल फट्ट खोट किस्ट में वी टासर ब्राइब नग फिया है I will record everything, but in future, he should be very careful. He has sought apology. He has sought apology, therefore I am not proceeding against him. He looks... अभी उमर उनकी कम लग रही है, मुझे थोड़ा, और आगे इनको जिन्दगी में जाना एका लगता है. तो मैं इनको उप्यस्य और बिप्यस्य को लिखने वालता है. अभी है, वी है फालता है? अगर तो क्या होगा, आप समझीए, जिस करना जो जिस ओफिसर को जो पावर एकसरसाइज करना है, वो पढ़ी नहीं रहा है उस सक्सन को. उसी तरह, लास्ट दे भी, जो आयो था और जो ओफिसर इंचार्ज था, ही मिस्लेड उस, on the arrest memo पे. वो बार बार काह रहा थे कि नहीं है तुहारे पास, बोला था नहीं है. तो आप से तुम्जीए, न क्या स्थित होगी है? they are not understanding the law that was sent to the court what's your name mr speak sir vinit kumar sir when did you join there sir 177 717 sir 17ель seven july 2020 sir 17 july 1 so we are married to 107 the same as a of my work is not easy to meet me सब्सक्राइब तरह से कोई इंस्ट्रक्शन ऐसा नहीं है हंड़ेट सिवन को लेकर सर मेरे यहां से कोई डॉकमेंट कीपिंग भी नहीं है इसकी सर टोटली बीटिवीन सब्सक्राइब कोड से ठाना प्रखाडी और दो जो ऑफसर है सर्कल इंस्पेक्टर एस डिप आप टोटना यहीं है मेरा परशनली सर इसमें जो है किसी वेक्सब्साथ को निशीएट करवाने में ऐसा सब्सक्राइब को इसमें नहीं है